अक्सर देखा जाता है कि हमारे आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं, लेकिन हमें उन पेड़ पौधों की जानकारी नहीं होती है। बहुत से पेड़ पौधे ऐसे होते हैं जो औषधीय दृष्टि से भी काफ़ी कारगर माने जाते हैं, जिनका सेवन करने से हमारे शरीर की कई प्रकार की बीमारियों को दूर किया जा सकता है। तो वहीं उन्हीं में से एक है parijat का वृक्ष, जो malaria जैसी बीमारी में रामबाण इलाज का काम करता है। इसके साथ ही पूजा पाठ में भी यह इस्तेमाल किया जाता है। हिंदू कॉलेज विश्वविद्यालय में वनस्पति विज्ञान में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर तैनात अमित बेस ने बताया कि यह एक parijat नाम का वृक्ष होता है। इसे harsingar के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा इसे स्वर्ग का वृक्ष भी कहते हैं। हेवल्स ट्री के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसके साथ यह ओलिएसी कुल का सदस्य है। parijat एक बहुत ही अच्छा वृक्ष है। इस पर व्हाइट कलर के फ्लावर्स बनते हैं और इस वृक्ष को हल्का सा हिलाने पर इसके पुष्प बारिश की तरह झड़ जाते हैं।
सर, parijat का वृक्ष है, क्या यूज़ है, क्या बेनिफिट्स हैं इस वृक्ष के?
parijat को harsingar के नाम से भी जाना जाता है। इसको स्वर्ग का वृक्ष भी कहते हैं, हेवेंस ट्री के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसका वानस्पतिक नाम जो है वो है निक्टेंथस आर्बोट्रिस्टिस और ये ओलिएसी कुल का सदस्य है। parijat एक बड़ा अच्छा वृक्ष है। इस पर वाइट येलो कलर के फ्लावर्स इस पर बनते हैं और आप वृक्ष को हल्का सा हिलाएंगे तो एक बारिश के रूप में इसके पुष्प जो हैं वो आसानी से झड़ जाते हैं और उन्हें कलेक्ट कर लिया जाता है। बहुत सुगंधित पुष्प होता है। रात के समय इसकी सुगंध आसानी से आसपास महसूस की जा सकती है। ये वृक्ष जो है इसको पवित्र माना जाता है। माँ लक्ष्मी को ये वृक्ष बहुत प्रिय है। इसके पुष्प माँ लक्ष्मी को अर्पित किए जाते हैं। अभी अयोध्या में भगवान बालक राम की प्रतिमा का प्राण प्रतिष्ठा हुई है, तो जो उनको आभूषण चढ़ाए गए हैं उन आभूषणों में जो पुष्प अंकित किए गए हैं उनमें एक parijat का पुष्प भी है। जहाँ तक इसके औषधीय महत्व की बात है, इसको एक स्ट्रॉन्ग एंटीपायरेटिक यानी ज्वर उतारने वाली दवा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। आर्थराइटिस पेन में भी इसका प्रयोग किया जाता है। malaria के उपचार में भी parijat उपयोगी है। ड्राई कफ एंड कोल्ड की अगर प्रॉब्लम हो तो parijat उसमें भी उपयोगी माना जाता है। इसके साथ साथ इसको anti allergic, anti bacterial, anti viral plant के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। औषधीय रूप से ये एक अति महत्वपूर्ण पौधा है।